Hello everyone, a very good morning to all of you. I am Puneet and welcome to our YouTube channel Destiny Commerce Academy. So जैसा कि आपको पता है हमने बैच स्टार्ट कर रखा है CET Mains के रिगार्डिंग, CET Mains 2023 के रिगार्डिंग। सो, काफ़ी सारे बच्चों की इंक्वायरी आई है कि मैम हमें बताइए कि हम किस तरीके से नोट्स को प्रिपेयर करें हमारे एग्ज़ाम के लिए ताकि हम एग्ज़ाम को क्रैक कर सकें, क्योंकि आपको भी पता है सभी को कि जो आपके सब्जेक्ट है वो आपके 33 सब्जेक्ट है टोटल। तो किस तरीके से प्रिपरेशन करें बताइए मेरे को। तो बहुत सारे डाउट आ रहे थे स्टूडेंट्स के, तो इसीलिए मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करवा रही हूँ। और जो स्टूडेंट्स नए हैं, जो चैनल पे नए हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। कोई भी अपडेट आता है तो हम आ, कोशिश करते हैं कि हमारे चैनल पे सबसे पहले मिले और आप जो है वो अलर्ट रहें, अवेयर रहें कोई भी नोटिफिकेशन से। सो, कोर्स के बारे में अगर थोड़ा सा बताऊं तो ये आपकी जो ग्रुप सी की अकाउंटेंट जॉब है आपकी level exam exam B com. So हम यहाँ पे आपको 32 सब्जेक्ट प्रोवाइड करवा रहे हैं। 32 सब्जेक्ट की आपको वीडियो लेक्चर प्रोवाइड होंगे, प्लस में आपको PDF and plus MCQ provide करवाए जाएंगे ताकि आप अपनी जो प्रिपरेशन है वो अच्छे तरीके से कर सके। तो आइए अभी बात करते हैं हम नोट्स की। नोट्स किस तरीके से प्रिपेयर करवाए जाए, जैसे कि आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग हो गया टॉपिक, उसी तरीके से माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स। तो मैंने एक सब्जेक्ट करवा रखा है, कंप्लीट सब्जेक्ट आपका हो गया है वो, तो उसके मैं करवाती हूँ, आपको बताती हूँ कि किस तरीके से आपको मेंटेन करना है। देखिए आप, हाँ जी, देखिए देखिए जैसे कि ये आपका टॉपिक है रिटेल मैनेजमेंट, दिखाई दे रहे हैं ना सभी को कौन सा टॉपिक है, रिटेल मैनेजमेंट। सो, अगर आप बात करते हैं रिटेल मैनेजमेंट की, रिटेल मैनेजमेंट के अंदर टॉपिक है लाइक रिटेलिंग। सबसे पहले हम पढ़ते हैं रिटेलिंग क्या होता है। सारा टू the point हमने वीडियो लेक्चर के अंदर कवर कर रखा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जिन स्टूडेंट्स ने कोर्स को ले रखा है उन स्टूडेंट्स को पता होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सिर्फ आप साथ के साथ नोट्स मेंटेन करते रहिए ताकि नोट्स के थ्रू जब भी आपका एग्जाम होगा उससे पहले आप रिविजन कर सके, क्योंकि इतनी इतनी बुक्स पढ़ना टिपिकल टास्क हो जाएगा और ये होगा कि कौन सी बुक पढ़ें कौन सी बुक ना पढ़ें। तो उसके लिए क्या होगा कि आप एक या दो पेजेस के ऊपर पूरी बुक को ही उतार लीजिए, जितना भी वीडियो लेक्चर के अंदर समझाया जा रहा है। लाइक अगर रिटेलिंग की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे जो हम कंसेप्ट पढ़ते हैं वो हम पढ़ते हैं, सबसे पहले होता है manufacturer, manufacture, then wholesaler, then retailer and then customer. यही हम पढ़ के आए हैं ना। तो अब सब आपको ये नहीं लिखना डेफिनेशन, पैराग्राफ, इस तरीके से नोट्स मेंटेन नहीं करने हैं, आपको सिर्फ लिखना है रिटेलिंग और ये प्रोसेस लिख देनी, क्योंकि इस प्रोसेस से क्वेश्चन आपके आने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। और जो भी मैंने आपको टॉपिक करवाया है, मैंने आपको साथ के साथ बताया है कि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। अब अगर आगे चलते हैं, जैसे कि यहाँ पे आ जाता है लोकेशन ऑफ रिटेल इंस्टीट्यूशन, कौन सी जो लोकेशन है वो आपके लिए सुटेबल रहेगी। सो, वो डिपेंड करता है डिफरेंट फैक्टर पे, कौन सी, कौन सी जो लोकेशन है वो आपके लिए सुटेबल रहती है, प्लानिंग करना उसके रिगार्डिंग, जो भी आप, आपको मैंने पॉइंट्स लिखवा रखे हैं तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। उसी तरीके से जैसे कि ट्रेंडिंग एरिया एनालाइज, यानी कि ट्रेंडिंग एरिया कौन सी है एनालाइज करने की हमें ज़रूरत पड़ती है, तो वो होता है आपका primary, primary, secondary and tertiary. Okay, अगर आप वीडियो लेक्चर डिटेल से देखना चाहते हो तो आप हमारे वीडियो लेक्चर देख सकते हो, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे, डेमो क्लासेस भी आपको मिल जाएगी। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को आप शेयर कीजिए ताकि जितने भी स्टूडेंट CET Mains की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको टाइमली सारे लेक्चर प्रोवाइड हो जाएं और वो भी अपनी प्रिपरेशन अच्छे तरीके से कर सकें। उसी तरीके से एक दो टॉपिक और मैं बताती हूँ आपको, लाइक यहाँ पे बोला गया desi-, deciding the most desirable type of location, कौन कौन सी जो डिजायरेबल लोकेशन होती है, ठीक है, यानी कि जो आप बिजनेस सेटअप कर रहे हो उसके लिए आपकी लोकेशन जो है वो कौन सी गुड लोकेशन होगी, कौन सी अच्छी लोकेशन होगी। सो वो डिपेंड करता है आपका नेचर ऑफ प्रोडक्ट कि आपका किस नेचर का प्रोडक्ट है। आप लिखिए nature of product, product availability, availability of parking space. तो इस तरीके से आपको जो पॉइंट है वो मेंशन करने हैं, सिर्फ पॉइंट पॉइंट मेंशन करने हैं। अगर आप पॉइंट पॉइंट मेंशन करोगे ना तो सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा आपके जो दो पेज हैं वही दो पेज लगेंगे और वहां से पूरी बुक क्लियर हो जाएगी, आपकी पूरी बुक आपको लर्न हो जाएगी। जैसे ही आपका एग्जाम अगर पास आता है वैसे ही आप थोड़े टाइम के अंदर ही रिविजन कर सकते हो। उसी तरीके से अगर हम कोई और टॉपिक की भी बात करते हैं, लाइक ये पूरा जो syllabus है ये आपको मिल जाएगा, यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में आप देख सकते हो। जैसे कि अगर स्टोर बेस्ड की बात करते हैं, स्टोर बेस कौन से होते हैं, नॉन स्टोर बेस कौन से होते हैं, उनका एक डायग्राम बना लीजिए। देखिए इस तरीके से आप बना सकते हो। मैं एक रफ पेज पे बनाती हूँ, जैसे कि जो स्टूडेंट नए हैं उनको भी पता चल जाएगा कितने टाइप के हमने डायग्राम किए हैं। देखिए, देखिए आप भी बना लीजिए एक diagram, store base retailing two parts में डिवाइड किया गया है on the basis of ownership and on the basis of good offered. Two parts में डिवाइड किया गया है, इनको हमने डिटेल से वीडियो लेक्चर के अंदर कर रखा है। इसके अंदर डिवाइड हो जाएगा आपका traditional, traditional retailer, chain store, franchisee, then consumer, cooperative, and यहाँ पे आ जाता है आपके convenience store, specialist store, speciality store, departmental store. Okay, इसी तरीके के जो स्टोर है वो आ जाते हैं आपके good on the basis of the goods offer के अंदर। तो इस तरीके से आप डायग्रामेटिकली अगर बनाओगे तो आपके लिए बहुत इजी पड़ेगा, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी जब आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो एट that time. Okay, उस, इसी तरीके से आपको हर एक सब्जेक्ट के जो है वो नोट्स प्रिपेयर करने हैं, रिटेल मैनेजमेंट की इसी तरीके से करने हैं, कॉर्पोरेट गवर्नेंस भी मैंने कंप्लीट करवा दिया है, आप लेक्चर देख सकते हो चैनल पे जाके, उसके अंदर भी हमने डिटेल से किया है कॉर्पोरेट गवर्नेंस का हर एक टॉपिक टू द पॉइंट हम चले हैं, क्योंकि बहुत वाइड syllabus है इसलिए हमने टू द पॉइंट सारी चीज़ों को करवाया है। बिजनेस लॉ के बारे में भी आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना जो है अपना मेंटेन कर सकते हो कि नोट्स को हमें किस तरीके से बनाना है। मैंने आपको बता दिया, डायग्रामेटिकली बनाइए आप नोट्स को, उसके बारे में एक्सप्लेनेशन मत लिखिए। ओके, तो अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम हो, कोई भी कहीं पे, अ, डाउट हो कि हम किस तरीके से बनाएं, इस सब्जेक्ट की किस तरीके से बनाएं, तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं उसका एक्सप्लेन आपको करके दूंगी, आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आपको सॉल्व, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगी। साथ के साथ जो एमसीक्यू जो करवा रहे हैं हम वो ज़रूर लगाइए साथ के साथ, क्योंकि एमसीक्यू से आपके जो कंसेप्ट है वो क्लियर होते हैं। एग्जाम में कैसे आप क्वेश्चन के साथ डील करोगे उसका भी आपको पता चलेगा। कोई भी इंक्वायरी तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं इन कॉन्टैक्ट नंबर से। ओके, कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी क्वेरी हो। और थोड़ा सा मैं आपको फ़ी के बारे में बता देती हूँ कि जैसे कि जो CET Mains में जो हम सब्जेक्ट करवा रहे हैं, 32 सब्जेक्ट करवा रहे हैं, मैथ्स का पोर्शन हम नहीं करवा रहे, और जो जीके का पोर्शन है वो हम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। आपको यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, हमारी सारी वीडियोस पड़ी है जीके के रिगार्डिंग। ओके, सो ये हम करवा रहे हैं ओनली एंड ओनली 8000 रुपीज़ में आपको कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड करवा रहे हैं, जहाँ पे आपको सारे वीडियो लेक्चर मिलेंगे, पीडीएफ प्लस एमसीक्यू मिलेंगे। ओके, सो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you everyone.